नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube चैनल। तो आपने मेरे पिछले कुछ USB rubber ducky वाली वीडियोस देखे ही होंगे, जहां पर मैंने अलग अलग तरह के माइक्रो कंट्रोलर बोर्ड का यूज़ करके USB rubber ducky बनाना बताया था। यदि आप में से कुछ नए लोग USB rubber ducky के बारे में नहीं जानते कि ये क्या होती है, किस तरह से वर्क करती है, तो इनके लिए आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। आप यहाँ से इसके बारे में काफ़ी कुछ जान सकते हैं कि इसका क्या यूज़ होता है। तो आज मैं आपको एक खास किस्म की USB rubber ducky के बारे में बताऊंगा जो कि इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ काफ़ी पावरफुल भी है। आज हम जानेंगे WiFi Duck के बारे में। इसकी मदद से तरह तरह की डकी स्क्रिप्ट को वाईफाई के द्वारा विक्टिम मशीन पर रन करवाया जा सकता है। WiFi duck normal USB rubber ducky से काफ़ी अलग होती है। यहाँ पर हमको एक वेब इंटरफेस मिलता है जहाँ से हम इसको किसी दूसरी डिवाइस से लाइव ही कंट्रोल कर सकते हैं और वहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी पेलोड रन करवा सकते हैं। मार्केट में आपको अलग अलग तरह की WiFi Duck डिवाइस मिल जाएंगी, पर मैंने आपको इसका डेमो दिखाने के लिए एक DIY wifi duck device बनाई है pro micro board और nodemcu board का यूज़ करके। Pro micro board ये वही बोर्ड है जिसका यूज़ मैंने सबसे पहले USB rubber ducky बनाने के लिए लिया था। आपने ये वीडियो देखा ही होगा। पर इन बोर्ड्स के अंदर हमें वाईफाई नहीं मिलता, तो हम यहाँ पर वाईफाई के लिए यूज़ करेंगे nodemcu board का। nodemcu board में ESP8266 wifi module मिल जाता है। इस बोर्ड के आपने मेरे कई वीडियोस देखे भी होंगे, जैसे कि मैंने nodemcu की मदद से वाईफाई जैमर बनाना बताया था। इसके अलावा WiFi repeater, WiFi DOS attack detector बनाना बताया था। तो आज हम इसका यूज़ WiFi Duck के लिए करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको इसका डेमो दिखा देता हूँ कि ये किस तरह से वर्क करता है। अभी मैंने इन बोर्ड्स को सेटअप कर लिया है, इनको मैंने प्रोग्राम करके आपस में कनेक्ट कर दिया है। अभी हमारी वाईफाई बैड USB अटैक के लिए तैयार है। अभी आप इसको किसी भी सिस्टम या OS पर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि विंडोज़, मैक, लिनक्स, एंड्रॉयड आदि पर। जैसे कि देखिए, मैंने WiFi Duck को अपनी विंडोज़ मशीन से कनेक्ट कर दिया है और मैंने WiFi Duck में अलग अलग डिवाइस के लिए डक की स्क्रिप्ट को सेटअप कर दिया है। आप मेरे मोबाइल पर देख सकते हैं, यहाँ पर अलग अलग डिवाइस के लिए पेलोड रेडी है। तो अभी यहाँ पर मैं विंडोज़ मशीन के लिए ये स्क्रिप्ट रन करा देता हूँ। इसको यहाँ पर मैंने रन कराया और आप लैपटॉप की स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर HID attack start हो चुका है, जो कि विंडोज़ टर्मिनल को एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन कर रहा है, जो कि मेरे वेब सर्वर से एक पावर सेल की स्क्रिप्ट को डाउनलोड करके यहाँ पर एग्जीक्यूट कराएगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट हो रही है। तो यहाँ पर WiFi Duck की मदद से ऐसे बहुत से काम इससे करवाए जा सकते हैं, जैसे कि एंटीवायरस को डिसेबल किया जा सकता है या अपने पेलोड को विंडोज़ डिफेंडर के अंदर बाईपास करवाया जा सकता है ताकि कोई एंटीवायरस और फायरवॉल इसको डिटेक्ट ना करे, या सिस्टम में सेव पासवर्ड्स को कैप्चर करके अटैकर को भेजा जा सकता है। तो ऐसे बहुत से काम इसके द्वारा कराए जा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताए थे। मैं आपको इसके और डेमो दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने WiFi Duck को अपनी मैकबुक से कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर मैंने मैकबुक के लिए भी पेलोड तैयार किया हुआ है। और ये देखिए, इसको यहाँ पर मैंने रन कराया और आप लैपटॉप की स्क्रीन पर देख सकते हैं।
यहाँ पर टर्मिनल ओपन हो रहा है, जो कि मेरे गिटहब से स्क्रिप्ट को क्लोन करके यहाँ पर रन कराएगा। और आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्क्रिप्ट रन हो चुकी है। तो यहाँ पर इस तरह से कोई भी स्क्रिप्ट रन करवाई जा सकती है। इसके अलावा बहुत से काम यहाँ पर मैक ओएस के लिए करवाए जा सकते हैं। ये देखिए, अभी मैंने WiFi Duck को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर लिया है। अभी मैंने WiFi Duck में अपने फ़ोन को अनलॉक करने के लिए स्क्रिप्ट तैयार की हुई है। तो अभी यहाँ पर मैं इसको रन करा देता हूँ और आप मेरे फ़ोन पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये अलग अलग पिन को ट्राई कर रहा है और ये देखिए, यहाँ पर फ़ोन अनलॉक हो चुका है। तो ये तो मैंने आपको केवल डेमो के लिए ही बताया था कि ये किस तरह से वर्क करता है। वैसे इससे बहुत से काम किए जा सकते हैं, वो मैं आपको YouTube पर नहीं बता सकता। तो इस तरह से आप इसको किसी भी डिवाइस पर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको अपने पिछली वीडियो में डेमो दिखाए थे, तो वो सारे काम आप इसकी मदद से भी कर सकते हैं, पर ये उससे काफ़ी एडवांस है और काफ़ी पावरफुल भी है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये किस तरह से वर्क करता है। WiFi Duck को इस तरह से प्रोग्राम किया जाता है कि जैसे ही इसको किसी सिस्टम से कनेक्ट करें तो यहाँ पर एक वाईफाई एक्सेस पॉइंट क्रिएट हो जाता है, जिसको कि आप अपने डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे भी आप इसको कंट्रोल करना चाहते हैं, आप उस डिवाइस में इस वाईफाई से कनेक्ट हो सकते हैं। डिफ़ॉल्ट में ये एक्सेस पॉइंट WiFi Duck नाम से आता है। इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड भी WiFi Duck ही है, तो आप इसको अपने डिवाइस पर कनेक्ट कर सकते हैं। वैसे आप एस एस I D का नाम और इसका पासवर्ड अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। तो अभी यहाँ पर इस वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है। अब इसके बाद आप WiFi Duck को रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर इसका वेब इंटरफेस ओपन करना होगा, जो कि one nine two dot one six eight four dot one पर रन हो रहा होता है। तो आप इस आईपी को अपने ब्राउज़र पर ओपन कर लीजिए, तो यहाँ पर WiFi Duck का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। और ये देखिए, यहाँ पर इसका इंटरफेस ओपन हो चुका है। अभी आप इसको यहाँ से रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पर है स्टेटस, आप यहाँ से जान सकते हैं कि यहाँ पर कितने बाइट यूज हो चुके हैं, यहाँ पर कितनी स्पेस फ्री है। आप इसको यहाँ से फॉर्मेट भी कर सकते हैं, इसको स्टॉप कर सकते हैं, इसको रिकनेक्ट कर सकते हैं। और आपने यहाँ पर जो भी डकी स्क्रिप्ट सेटअप की हैं वो आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएंगी। आप इनका यहाँ पर साइज चेक कर सकते हैं और इनको आप यहाँ पर रन करा सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर अपनी कोई डकी स्क्रिप्ट को क्रिएट कर सकते हैं। आप इस बॉक्स के अंदर अपनी कोई भी डकी स्क्रिप्ट को तैयार कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर विंडोज़ पावर सेल वाली स्क्रिप्ट ओपन है। आप यहाँ से अपने पहले से सेव कोई भी डकी स्क्रिप्ट को एडिट भी कर सकते हैं। इसके लिए क्लिक कर दीजिए एडिट पर, तो यहाँ पर वो स्क्रिप्ट ओपन हो जाएगी। फिर आप इसको यहाँ पर अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं। एडिट या क्रिएट करने के बाद आप यहाँ पर स्क्रिप्ट को सेव कर सकते हैं, उसको रन करा सकते हैं या उसको स्टॉप कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर डक्की स्क्रिप्ट को डिलीट कर सकते हैं, उसको अपने सिस्टम पर डाउनलोड कर सकते हैं या उसको ऑटो रन पर डाल सकते हैं, जिससे कि डिवाइस जैसे कनेक्ट हो तो ये स्क्रिप्ट ऑटोमेटिक ही रन हो जाए। पर इससे पहले आपको ऑटो रन को इनेबल करना होगा, उसके बाद ही यहाँ पर ये वर्क करेगा। तो यहाँ पर आप कोई भी डक्की स्क्रिप्ट को सेटअप कर सकते हैं। यदि आपको नहीं पता कि डक्की स्क्रिप्ट किस तरह से वर्क करती है, इसके सिंटैक्स क्या हैं, इसको कैसे प्रोग्राम करते हैं, तो इसकी आपकी पूरी बेसिक्स नीचे मिल जाएगी। आप यहाँ से जान सकते हैं कि इसके कौन-कौन से फंक्शन है और कौन सा फंक्शन क्या काम करता है, उसको कैसे यूज़ करते हैं, इसके एग्जाम्पल भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे।
इसके अलावा कीज़ को किस तरह से टाइप करवाया जाता है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मॉडिफायर कीज़ का कैसे यूज़ करते हैं, जैसे कि कंट्रोल, शिफ्ट, ऑल्ट या विंडोज़ की का, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी जो दूसरी कीज़ हैं उनके लिए हमें क्या सिंटेक्स टाइप करना होगा वो डिटेल भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो आप यहाँ से डकी स्क्रिप्ट की बेसिक जान सकते हैं कि इसको किस तरह से यूज़ करना है। अभी आप इस इंटरफेस की मदद से इसको सेटअप भी कर सकते हैं। आप सेटिंग पर जाकर इसको अपडेट या इसको अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इसकी डिफ़ॉल्ट एस एस I D और इसका पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, जो कि अभी यहाँ पर WiFi Duck दे रखा है। आप यहाँ पर इसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके एक्सेस पॉइंट का नाम और पासवर्ड चेंज हो जाएगा। आप यहाँ पर चैनल भी चेंज कर सकते हैं। जब आप इसको रीस्टार्ट करेंगे तो ये नए एक्सेस पॉइंट पर रन होगा। इसके अलावा आप यहाँ पर ऑटो रन स्क्रिप्ट को इनेबल कर सकते हैं, ताकि आपने यहाँ पर जो भी स्क्रिप्ट को ऑटो रन पर लगाया हुआ है वो डिवाइस पर ऑटोमेटिक ही रन हो जाएगी जैसे आप इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये भी काफ़ी बढ़िया फीचर है। आप यहाँ से तय कर सकते हैं कि कौन सी स्क्रिप्ट ऑटोमेटिक ही रन होनी चाहिए। इसके अलावा आप यहाँ से सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर सारी सेटिंग्स पहले जैसी ही हो जाएंगी। इसके साथ ही आप इसको यहाँ से ईजिली अपडेट भी कर सकते हैं। आप इसकी विन फाइल को डाउनलोड करके यहाँ पर अपलोड करवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसका फर्मवेयर अपडेट हो जाएगा, तो उसको अपडेट करना भी काफ़ी ईजी है। ये यहाँ पर ऑटोमेटिक ही फ्लैश हो जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक वेब टर्मिनल भी मिल जाता है। यहाँ से आप अपनी WiFi Duck में कोई भी कमांड सेंड कर सकते हैं। इसकी यहाँ पर कौन कौन सी कमांड होती हैं वो आप हेल्प टाइप करके चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रिप्ट को देख सकते हैं, उसको रन करा सकते हैं, उसको स्टॉप कर सकते हैं, या कोई स्क्रिप्ट को क्रिएट कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं। तो वो सारे काम आप इस वेब टर्मिनल से कर पाएंगे। आप जो भी कमांड यहाँ पर रन कराना चाहते हैं वो आप यहाँ पर ऊपर टाइप कीजिए और क्लिक कर दीजिए सेंड पर। उसके बाद वो कमांड WiFi Duck पर रन हो जाएगा। तो आप यहाँ पर वेब टर्मिनल का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये इसकी अबाउट इन्फॉर्मेशन है। आप यहाँ से इसके बारे में जान सकते हैं कि इसको किसने डेवलप किया है और आप इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो अभी आप यहाँ पर कोई भी डकी स्क्रिप्ट का यूज़ कर सकते हैं। आपको इंटरनेट पर डकी स्क्रिप्ट के कई सारे पेलोड मिल जाते हैं, तो आप उनको यहाँ पर डायरेक्ट ही यूज़ कर सकते हैं। उनको आपको कन्वर्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि आप यहाँ पर अपनी डकी स्क्रिप्ट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से मैंने कुछ लाइन कॉपी कर ली है। अभी यहाँ पर मैं एक नई स्क्रिप्ट क्रिएट करूँगा। आप यहाँ पर जिस नाम से भी डकी स्क्रिप्ट क्रिएट करना चाहते हैं वो आप नाम यहाँ पर टाइप कर दीजिए और क्लिक कर दीजिए क्रिएट पर। उसके बाद यहाँ पर ये फाइल क्रिएट हो जाएगी। फिर आप यहाँ पर अपनी कोई भी स्क्रिप्ट को टाइप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं नोटपैड को ओपन करवा के वहाँ पर कोई स्ट्रिंग को टाइप करवाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैंने पहले विंडोज़ आर प्रेस किया, तो यहाँ पर अनबॉक्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद वहाँ पर टाइप करेंगे नोटपैड, फिर एंटर प्रेस करेंगे जिससे कि यहाँ पर नोटपैड ओपन हो जाए। फिर हम यहाँ पर कोई भी स्ट्रिंग को टाइप करवा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पूरी डकी स्क्रिप्ट सेट कर दी है, जो कि नोटपैड को ओपन करके ये लाइन टाइप करेगी। स्क्रिप्ट तैयार करने के बाद आप इसको यहाँ पर सेव कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर इसको रन करवा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने WiFi Duck को अपने विंडोज़ लैपटॉप से कनेक्ट किया हुआ है। तो अभी यहाँ पर मैं इसको रन कराता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको रन कराया और आप स्टेटस देख सकते हैं, यहाँ पर स्क्रिप्ट रन हो रही है।
और मैं आपको विंडोज़ मशीन पर भी दिखा देता हूँ कि वहाँ पर क्या चल रहा है। ये देखिए, यहाँ पर रन बॉक्स ओपन हुआ, उसके बाद यहाँ पर नोटपैड ओपन हुआ और जो हमने वहाँ पर लाइन सेट की थी वो यहाँ पर टाइप हो चुकी है। तो देखा आपने कि आप कितनी आसानी से डकी स्क्रिप्ट को रन करवा सकते हैं। इसमें यहाँ पर एक और ख़ास बात है, यदि स्क्रिप्ट एक बार में रन नहीं होती तो आप उस स्क्रिप्ट को वापस से रन करवा सकते हैं, वो वहाँ पर दोबारा रन हो जाएगा। इसके लिए आपको WiFi Duck को वापस से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर बैक टू बैक एक एक करके स्क्रिप्ट को रन करवा सकते हैं। आप सभी अलग अलग स्क्रिप्ट को सेटअप करके यहाँ पर रख सकते हैं और उनको एक एक करके रन करा सकते हैं बिना WiFi Duck को अनप्लग किए हुए। तो ये भी काफ़ी बढ़िया फीचर है जो कि पहले वाले बोर्ड के अंदर संभव नहीं था। तो आप इस वेब इंटरफेस की मदद से ईजीली अपनी WiFi Duck को रिमोटली कंट्रोल भी कर सकते हैं और इसको ईजीली सेटअप भी कर सकते हैं। यदि आप जानना चाहते हैं कि nodemcu और pro micro board को कैसे सेटअप करते हैं, इनके कनेक्शंस कैसे सेट करते हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, यहाँ से आप जान पाएंगे कि इन बोर्ड्स को WiFi Duck के लिए कैसे सेटअप किया जाता है, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपका एथिकल हैकिंग और cyber security में इंटरेस्ट है तो आप साइबर ट्यूब डॉट नेट को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर मेरी काफ़ी सारी प्रैक्टिकल वीडियोज़ मिलेंगी जो कि YouTube से डिलीट हो चुकी हैं, आप उनको यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। तो अभी के लिए वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लाइक शेयर और कमेंट से ही मुझे पता चलता है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, ताकि मैं आपके लिए आगे भी इस तरह की वीडियोज़ लाता रहूँ। तो वीडियोज़ को लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत कीजिएगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के अंदर। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।